अगर आप अपने घर पर सोलर सिस्टम लगवाते हैं तो आपको बिजली बनाने के लिए धूप की जरूवत होती है या धूप नहीं होती तो आपका सोलर काम नहीं करता वहीं अगर आप बिंड एनरजी सिस्टम लगवाते हैं तो इसके माद्यम से बिजली बनाने के लिए पर सकता पड़ती है लेकिन कि आपने कभी सोचा है कि कोई ऐसी मसीन भी हो सकती है जिससे बिजली बनाने के लिए ना दूप की जरूवत होती है ना हवा की जरूवत होती है ना पानी की जरूवत होती है और ना ही डीजल की जरूवत यह मसीन खुद से बिजली बनाती है और बिना किसी बाहरी उजा इस्तोत के यह हुई ना बात बिलकुस सही सुना आपने दोस्तों जब मैंने भी इस मैगनेटिक जनरेटर के बारे में सुना तो पहली बार आपकी तरह मुझे भी विश्वास नहीं हुआ कि ऐसी भी कोई मसीन बाकई में हो सकती है पर तक नहीं कुछ भी कर सकती है कि आज से एक सदी पहले किसी ने सोचा था कि हम आपने सामने स्मार्टफोन पर एक दूसरी से बात कर सकेंगे वीडियो कॉल कर सकेंगे सायद तब यह भी असंबब भी लग रहा होगा ठीक बैसा ही हुआ है इस फ्री इनर्जी जनरेटर के साथ में फ्री इनर के अपनाई गयी है इतना ही नहीं कंपणी का दावा है कि उसका एक मेगनेटिक जनरेटर वाजार में उपलब्ध है और जो भी से खरीदना चाहे वो कंपनी की आधिकारिक बैफसाईट पर जाकर और कर सकता है फ्री इनर्जी जनरेटर कैसे काम करता है यह क्या है इसकी तक क्या है इस बारे में अगर आप पूरी जनकारी चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक अब आसे देखें साथ ही एका चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें दोस्तों इन्फिनिटी ऐसे भी नाम की एक स्टार्ट अप में ऐसे बिद्दुद जनरेटर का आविसकार किया है जो की पूरी तरह इस्थाई मेगनेट्स यानि चुम्बकों के माद्यम से संचालित होता है कमपनी के अंसार इस जनरेटर को स्टार्ट करने के लिए कुछ मिनट तक बिजली की सप्लाई दी जाती है या फिर बैटरी से से पावर दी जाती है जैसे ही है जनरेटर स्टार होता है बिजली की सप्लाई काट दी जाती है और फिर यह लगातार अपने आप चलता रहता है कंपनी का कहना है कि इस जनरेटर में पर्मानेंट मैगनेट को लगाया गिया है, मोटर में लगातार गती बनाई रखने के लिए घूरन को बनाई रखने के लिए पर्मानेंट मैगनेट की आवसकता होती है, जनरेटर को सुरू करने के लिए बैटरी या फिर बाहरी उर्जा क किसी स्थ्रोथ की एक से दो मिनिट के लिए अवस्यकता होती है, जब जनरेटर आवस्यक RPM को प्राप्त कर लेता है, तो उर्जा के बाहर यह स्थ्रोथ को बंद किया जा सकता है। इंफिनिटी ऐसे भी की ओर से अपने इस मैगनेटिक जनेरेटर का वीडियो दुनिया के सामने प्रस्तुत किया गया तो लोगों ने इस पर कई सवाल खड़े किये। कई लोगों ने कहा कि इसमें कहीं से छुपी तरीके से बिजली की सप्लाई या उर्जा के किसी इस्तुरोत की सप्लाई दी जा रही है। और बाकी की 50-20 उर्जा का प्रियो मोटर खुद के प्रियोजन यानी रोटेशन को मेंटेन करने के लिए करता है। ओधारन के लिए यदि आप 5 किलोवाट का मैगनेटिक जनेरेटर खरीते हैं तो आपको 2.5 किलोवाट की बिजली सप्लाई ही यह दे सकता है। जब कि 0.5 किलोवाट की बिजली यह खुद खर्च करेगा यानी अपने रोटेशन को मेंटेन करने पर इतनी बिजली खर्च करेगा। अगर आप 10 किलोवाट का मैगनेटिक जनेरेटर खरीते हैं तो इससे आपको 5 किलोवाट की बिजली मिलेगी। इस जनेरेटर को 50 से 60 हर्च की अब्रती के साथ किसी भी प्रकार के वाल्टेज आउट्पूट के लिए बनाया जा सकता है। कमपनी की और से अपने इस मैगनेटिक जनेरेटर पर इलेक्ट्रोनिक कमपोनेंट के लिए 2 साल और बेरिंग्स के लिए 3 साल की वारंटी प्रधान की जा रही है। अगर आपको भी इस जनेरेटर की खूबियां अच्छी लगी हैं और आप इस खरीदने का मन बना रहे हैं तो जड़ा रुखिए। अब इसकी कीमत के बारे में भी जान लीजिए। हर नई तकनिक की तरह इसकी कीमत भी निश्चित रूप से काफी अधिक है। पांच किलो वाट का इनफिनिटी ऐसे भी मेगनेटिक जनेरेटर 7,442 यूरो की कीमत वाला है यानि भारती रुपए के साब से लगभग 6,70,000 रुपए। वही इसका 10 किलो वाट का मेगनेटिक इनर्जी जनेरेटर 13,113 यूरो का है। इसकी कीमत को सुनने के बाद इसे खरीदने के अर्मान साय ठंडे हो गए होंगे। फिर भी अगर आप इसके बारे और अधिक जानना चाहते हैं या इसे खरीदना चाहते हैं तो इनफिनिटी ऐसे भी की आधिकारिक वेप साइट पर विजिट कर सकते हैं। Company की website पर दिये गए form को भर कर आप इस generator को खरी सकते हैं। दोस्तों आपका इस generator को लेकर क्या विचार है हमें कमेंट करके अबस्ति बताएं। साथ ही एकर चैनल को पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।